स्टूडेंट ऑल ऑफ यू, चलिए आज हम फिजिक्स का टॉपिक वाइज जैसे कि क्या लाए हैं, work, Energy एवं Power, ठीक है, इसे हम कवर करेंगे आज। पहले हम थ्योरिकल पार्ट देख लेंगे, कार्य का, ऊर्जा का एवं शक्ति का, ठीक है। फिर इससे रिलेटेड हम ऑब्जेक्टिव लाएंगे, ठीक है, और ताकि आपका जो कॉन्सेप्ट हो वो पूरी तरह से क्या हो, एकदम बिल्कुल ही आसान मेथड से समझ पाए, ठीक है। तो चलते हैं, ये पार्ट वन होंगे, थ्योरिकल सेक्शन होंगे। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। पहले देखिए क्वेश्चन क्या, मैं पहले इसका थ्योरिकल करा देता हूँ। थ्योरी क्या है देखिए, कार्य मतलब वर्क, वर्क, ठीक है। अब देखिए इसमें होता क्या है, कार्य का अर्थ है किसी, किसी क्रिया का संपादन होना, मतलब कोई भी कार्य होना, जैसे हल चलाना, लकड़ी काटना, या पढ़ना, या खेलना, या कूदना, ये सब क्या है, ये कार्य है, ठीक है। और ये कार्य जब बल लगाते हैं किसी वस्तु को तो वह बल के ही दिशा में विस्थापित होना चाहिए, तब हम समझेंगे वह कार्य हो रहा है। तो कार्य तो कैसे समझेंगे, जब बल लगाएंगे, ठीक है, जब कोई भी वस्तु पर एम द्रव्यमान पर हम बल लगाएंगे तो बल की दिशा में ही विस्थापित होना चाहिए, ठीक है। बल लगाते हैं एफ और यह विस्थापन कितना हो रहा है एस, तो हम समझेंगे ये कार्य हो रहा है, ठीक है। तो देखिए बल एक सदिश राशि है, ठीक है, मतलब वेक्टर क्वांटिटी है, और विस्थापन भी एक वेक्टर क्वांटिटी है। तो दोनों देखिए जब दो सदिशों का यह गुणनफल एक अदिश प्राप्त होता है जिसे हम कार्य कहते हैं, ठीक है। तो कार्य मतलब वर्क, जिसे हम डब्ल्यू से सूचित करते हैं। तो कार्य, बल और विस्थापन क्या है, एक अदिश का गुणनफल है। तो कार्य बराबर क्या लिखेंगे, डब्ल्यू बराबर एफ एस, ठीक है। यदि दोनों के बीच, वस्तुओं के बीच यदि थीटा कोण का, थीटा कोण बन रहा हो, मतलब बल और विस्थापन के बीच कुछ थीटा कोण बन रहा हो, तो उसे हम कैसे लिखेंगे, डब्ल्यू बराबर F S cos theta, W बराबर एफ एस कॉस थीटा, ठीक है। तो बढ़ते हैं आगे, देखिए अब यहाँ से हम कार्य का एसआई मात्रक निकाल लेंगे। तो कार्य का, कार्य बराबर फॉर्मूला होता है डब्ल्यू बराबर एफ एस, ठीक है। तो बल का एसआई मात्रक न्यूटन होता है और विस्थापन का एसआई मात्रक मीटर होता है। तो बल को हम लिखेंगे K G metre per second square into metre, तो बराबर हो जाएंगे K G metre square per second square. तो के जी को हम देखिए एसआई यूनिट निकालने के लिए हम के जी को एम लिखते हैं और मीटर को एल लिखते हैं, ठीक है। जैसे एम स्क्वायर है तो एल स्क्वायर हो जाएंगे और टी को हम टी, अरे समय को हम टी लेते हैं और इसे उस पर पावर माइनस दो है और ये हम बड़े ब्रैकेट में इसे बंद कर देते हैं। तो हम लिखेंगे कि कार्य का मतलब क्या हो जाएंगे, वो हो जाएंगे M L T minus two, ठीक है। और ये तो ये ऐसा अति बीमा हो गया। और एस I मात्रक में इसको हम क्या लिखेंगे, कार्य का अति कार्य का एस I मात्रक, तो इसे हम जूल लिखेंगे। क्या कहेंगे, जूल। और सभी जानते हैं कि कार्य का एक सी जी एस सी मात्रक होता है जिसे हम अर्ध कहते हैं। तो कार्य का सी जी एस सी मात्रक क्या होंगे, अर्ध होंगे। क्या होंगे, अर्ध होंगे, ठीक है। और एक जूल बराबर हम दस पे पावर सात क्या लिखेंगे, अर्ध लिखेंगे, ठीक है। तो कार्य की बीमा हमने बता दिया M L T minus two और कार्य क्या है, एक अदिश राशि है। कुछ इसका उदाहरण देख लेते हैं कार्य का कि कार्य कहाँ होना समझा जाएगा। देखिए यहाँ बोलो पहला ऑप्शन बोल रहा है, पहला क्वेश्चन बोल रहा है एग्जाम्पल कि अगर किसी दीवार को हम धक्का लगाते हैं तो वह क्या जाए, कार्य शून्य हो जाए। क्यों? जब कोई दीवार को हम धक्का लगाएंगे, देखिए जाहिर सी बात है यदि दीवार को हम धक्का लगाते हैं तो यह दीवार विस्थापित नहीं होता है। क्या होता है, विस्थापित नहीं होता है। और कार्य बोलता है कि जब कोई वस्तु पर हम बल लगाते हैं तो वस्तु क्या होना चाहिए, विस्थापित होना चाहिए, तो हम कार्य समझेंगे। तो वहाँ पर ये कार्य कितना हो, जब कोई वस्तु दीवार को हम धक्का लगाते हैं तो वहाँ कार्य क्या हो रहा है, मेरा शून्य हो रहा है, क्योंकि विस्थापन मेरा शून्य हो रहा है, ठीक है। यहाँ कार्य नहीं हो रहा है, ठीक है। जैसे कि दूसरा है कि अगर कोई व्यक्ति 10 किलोमीटर अथी 10 के जी का बोझा लेकर कई वर्षों तक खड़ा है, चाहे बहुत सारे वर्षों तक खड़ा है या 10 वर्ष है, 20 वर्ष है खड़ा है, तो वहाँ हम कार्य नहीं समझेंगे, वहाँ कार्य शून्य होगा। क्यों? क्योंकि बल जो है वह वस्तु नीचे की ओर लगा रहा है और विस्थापित वस्तु नहीं हो रहा है, अर्थात विस्थापन शून्य हो रहा है, तो कार्य क्या हो जाएंगे, कार्य शून्य हो जाएंगे, क्योंकि वहाँ विस्थापन शून्य हो रहा है। दूसरा है जैसे कि अगर कोई कुली एक सौ के जी का बोझा लेकर मीलों दूर तक चले तो क्या जाए कार्य क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, क्योंकि चलते रहे उसके बीच जो है विस्थापन मीलों दूर तक चलते रहे तो विस्थापन यदि देखिए क्यों शून्य हो जाएगा, क्योंकि बल देखिए नीचे की ओर लगा रहा है और वस्तु विस्थापित भी हो रहा है, ठीक है। न कि इनके दोनों के बीच अगर थीटा 90 डिग्री बन जाता है तो कार्य शून्य हो जाता है। कैसे शून्य हो जाता है, क्योंकि हम जानते हैं डब्लू बराबर होता है एफ एस कॉस थीटा, ठीक है, और बल मेरा लगा रहा है एफ इंटू और विस्थापन भी हो रहा है एस, और नहीं कॉस 90 डिग्री का मान होता है जीरो, अर्थात जब जीरो से हम गुना करते हैं तो डब्लू बराबर क्या हो जाता है, शून्य, अर्थात हम कहेंगे कार्य यहाँ पर भी शून्य हो जाए यदि वस्तु को बोझा लेकर वो मीलों दूर तक चले भी तो, ठीक है। अ, देखते हैं अगला एग्जाम्पल देख लेते हैं। अगला एग्जाम्पल क्या है, अगर अगर कोई व्यक्ति सीढ़ी पर चढ़ा और चढ़ कर उसे मतलब उतर उतर गया, सीढ़ी पर अगर चढ़ा फिर उतर गया तो कार्य शून्य समझेंगे। क्यों थी देखिए, जब कोई व्यक्ति यहाँ पर सीढ़ी पे चढ़ा फिर सीढ़ी से वापस उतर गया तो विस्थापन का मतलब होता है कि विस्थापन जहाँ से शुरू किया फिर वहीं आके मिल गया तो विस्थापन मेरा क्या हो जाएगा, जीरो हो गया। वहाँ विस्थापित ही वस्तु नहीं हुआ पाया, जिसके वजह से कार्य मेरा क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएंगे। जैसे कि नए प्रकार के क्वेश्चन को बनाने में क्या होता है कि कभी दे देता कि अगर नए प्रकार के प्रश्न में कि प्रश्न में कार्य शून्य उसी का होगा जहाँ कि क्या होगा, विस्थापन और अथी बल के बीच कितना मूलतः कोण होना चाहिए, मेरा नब्बे डिग्री होना चाहिए, ठीक है, शून्य हो जाएगा, ठीक है। जैसे कि मान लेते हैं एक यहाँ क्वेश्चन लाए हैं कि अगर किसी वस्तु पर 10 न्यूटन का बल क्षैतिज दिशा से 30 डिग्री का कोण आरोपित होता है तो वस्तु और क्षैतिज में कितना 5 मीटर विस्थापित हो रहा है तो किया गया कार्य क्या होता है। तो देखिए अगर वस्तु विस्थापित भी हो रहा है और कोण भी बना रहा है तो हम कार्य निकाल सकते हैं आसान से, जैसे कि W F S cos theta, ठीक है, और मेरा बल कितना लगा रहा है 10 न्यूटन और विस्थापन भी हो रहा है मेरा 5 न्यूटन और कॉस यहाँ थीटा कितना है 30 डिग्री, तो हम लिखेंगे 10 इंटू फाइव दोनों कॉस 30 डिग्री का मान होता है वन बटे टू, ठीक है, दो से हम इसको हम कट आउट करेंगे तो कितना हो जाएगा फाइव बार में, अर्थात पाँच बना पाँच करेंगे तो 25 जूल हो जाएंगे। अर्थात यहाँ कार्य मेरा कितना निकल रहा है इस क्वेश्चन की आंसर 25 जूल लिख लेंगे, ठीक है। देखते हैं अगला, अगला एक सवाल और लाए हैं तो देखिए उसी से रिलेटेड है कि अगर किसी वस्तु पर 10 न्यूटन बल आरोपित करता है और वस्तु बल की दिशा में 5 मीटर विस्थापित हो तो क्या गया कार्य क्या होता है। देखिए 10 न्यूटन का बल लगा रहे हैं कोई भी वस्तु पर और विस्थापित भी 5 हो रहा है तो क्या गया कार्य क्या हो जाता है। देखिए जब वस्तु जब बल एक ही दिशा में और विस्थापित भी एक ही दिशा में होता है और क्षैतिज हो तो उनके बीच में बना हुआ कोण जो हो जाएगा थीटा बराबर जीरो डिग्री हो जाएंगे और जीरो डिग्री हो जाएंगे तो कह सकते हैं कि कार्य और वहाँ पर कार्य जो होंगे एफ एस कॉस थीटा, अर्थात एफ का मान 10 न्यूटन है और विस्थापन मेरा 5 हो रहा है और कॉस जीरो डिग्री का मान कितना होता है 1, अर्थात हम कह सकते हैं कि यहाँ पर 50 जूल का मेरा कार्य हो रहा है, ठीक है। और यदि बस बल और विस्थापन एक दूसरे के क्या हो, विपरीत हो, तो उन दोनों के बीच मेरा एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बनेगा और उस स्थिति में मेरा कार्य दूसरा हो जाएगा, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि कार्य नेगेटिव हो सकता है, पॉजिटिव हो सकता है और जीरो भी हो सकता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के। अब देख लेते हैं ऊर्जा। ऊर्जा से कुछ सवाल कर लेते हैं, पहले इसका थ्योरिकल पढ़ लेते हैं कि ऊर्जा जिसे एनर्जी कहते हैं, कार्य करने की क्षमता को क्या कहते हैं, ऊर्जा कहते हैं। ऊर्जा सभी प्रकार की ऊर्जा का एसआई मात्रक वह भी जूल ही होता है और सीजीएससी मात्रक में भी जो कार्य का होता है वही होता है। कार्य का जैसे अर्ध होता था तो ऊर्जा कभी भी अर्ध होंगे। सभी प्रकार की ऊर्जा क्या है, एक अदिश राशि है। जैसे कार्य अदिश राशि है उसी प्रकार भी ऊर्जा एक अदिश राशि है। ऊर्जा विभिन्न प्रकार के हो सकते हैं, जैसे कि ऊर्जा द्रव्यमान ऊर्जा हो सकता है, सूर्य में ऊर्जा हो सकता है, नाभिकीय ऊर्जा हो सकता है, ध्वनि ऊर्जा हो सकता है, रासायनिक ऊर्जा हो सकता है, प्रकाश ऊर्जा हो सकता है और ऊष्मीय ऊर्जा हो सकता है, विद्युत ऊर्जा हो सकता है, यंत्रित ऊर्जा हो सकता है। ये ऊर्जा का क्या है, ये टाइप है। तो ऊर्जा विभिन्न प्रकार के हो सकते हैं। अब देखिए यंत्रित ऊर्जा, देखिए ऊर्जा यंत्रित ऊर्जा को मुख्यतः दो प्रकार होते हैं। जैसे कि यंत्रित ऊर्जा में गतिज ऊर्जा जिसे हम काइनेटिक एनर्जी और स्थितिज ऊर्जा जिसे पोटेंशियल एनर्जी कहते हैं, ये दोनों का योग को ही हम क्या बोलते हैं, यंत्रित ऊर्जा बोलते हैं। अर्थात हम गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा का योग बराबर कितना हो जाएंगे मेरा, यंत्रित ऊर्जा के बराबर हो जाएंगे, ठीक है। तो देखते हैं जैसे कि गतिज ऊर्जा सबसे पहले है मेरा गतिज ऊर्जा अर्थात काइनेटिक एनर्जी है। काइनेटिक एनर्जी क्या होता है, गति करने वाली वस्तु में ऊर्जा होती है। गति करने वाली वस्तु में क्या होता है, ऊर्जा होता है। जैसे कि एम द्रव्यमान की कोई वस्तु अगर भी वेग से गतिशील है तो हम कह सकते हैं कि काइनेटिक एनर्जी बराबर हो जाएंगे, गतिज ऊर्जा बराबर हो जाएंगे हाफ एम we square. क्या हो जाएंगे, हाफ एम we square. तो इसका हो जाएंगे हाफ एम we square, ठीक है। अब है संवेग। संवेग क्या होता है, देखिए जब कोई वस्तु, जब भी कोई वस्तु जैसे एम द्रव्यमान की वस्तु है, ये अगर भी वेग से चल रहा हो या भी वेग से चल रहा है तो इनके गुणनफल को ही संवेग कहते हैं। अर्थात हम कह सकते हैं कि संवेग जो है, संवेग वह भौतिक राशि है जो गति की मात्रा को बताता है। अर्थात जैसे संवेग द्रव्यमान और वेग का गुणनफल है, तो संवेग जैसे मोमेंटम इसे बोलते हैं, इसे हम संवेग को क्या पी से सूचित करते हैं। अर्थात पी बराबर हम लिख सकते हैं वस्तु का द्रव्यमान और वस्तु का वेग, अर्थात एम भी ले सकते हैं। और इसका एसआई मात्रा भी ले सकते हैं, जैसे कि द्रव्यमान का हम के जी के जी लिख सकते हैं और वेग का मीटर पर सेकेंड लिख सकते हैं। तो इसका हो गया के जी मीटर पर सेकेंड, ठीक है, के जी मत के जी मीटर पर सेकेंड। इसका एसआई मात्रा भी लिख देते हैं, जैसे केजी को हम केजी को हम एम लिखते हैं और मीटर को हम एल लिखते हैं और टी सेकेंड को हम समय को हम टी लिखते हैं और माइनस वन है तो हम लिखेंगे L M L T minus one, इसका क्या हो डायमेंशन हो गया। और संवेग क्या है, ये संवेग देखिए ये सदिशों का राशि का गुणनफल है, क्योंकि इसमें बल और बल भी है और दिशा भी है और परिमाण है। जिसमें परिमाण और दिशा दोनों होता है वह क्या होता है, वह सदिश राशि होता है। अब देखिए यहाँ क्या होता है, संवेग और गतिज ऊर्जा में एक संबंध होता है। संवेग और गतिज ऊर्जा में जैसे कि संवेग बराबर अभी मैंने पढ़ा एम भी एम भी होता है और काइनेटिक Energy जिसे हम बोलते हैं गतिज ऊर्जा उसके बराबर होता है हाफ एम we square, ठीक है। ये दोनों के बीच में हम एक रिलेशन निकालते हैं जिसे हम बोलते हैं संवेग और गतिज ऊर्जा के बीच संबंध, ठीक है। अब देखिए यहाँ हमने क्या किया, इसको m बराबर हम लिखते हैं तो यहाँ पर हम लिखेंगे m बराबर एम भी को हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ p लिख सकते हैं, ठीक है। और फिर v को हम लिखेंगे p बटे एम, ठीक है, p बटे एम, तो यहाँ लिखेंगे p बटे एम, अर्थात यहाँ हो जाएंगे पी स्क्वायर बटे टू एम, अर्थात जो काइनेट मतलब काइनेटिक Energy गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा के बीच जो संबंध हो जाता है वो हो जाता है पी स्क्वायर बटे टू एम। दोनों के बीच संबंध हो गया, तो ये दोनों के बीच ये संबंध होता है काइनेटिक Energy बराबर ये टू एम होता है, ठीक है, पी स्क्वायर बटे टू एम, ठीक है। ये दोनों स्थितिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा और संवेग के बीच संबंध है। अब आ, आ जाते हैं स्थितिज ऊर्जा जिसे हम बोलते हैं पोटेंशियल Energy. पोटेंशियल Energy देखिए किसी वस्तु की स्थिति के कारण जो कार्य करने की क्षमता होती है उससे ही स्थिति ऊर्जा है। मतलब किसी वस्तु में स्थिति के कारण जो कार्य करने की क्षमता होती है उसे ही स्थिति ऊर्जा कहते हैं। जैसे यदि किसी भी वस्तु पर, जैसे यदि किसी भी वस्तु का एम द्रव्यमान, एम द्रव्यमान अगर पृथ्वी से, पृथ्वी से एच ऊंचाई पे, एच ऊंचाई पे स्थित हो तो उसे हम बोलेंगे स्थितिज ऊर्जा। तो अर्थात हम कह सकते हैं स्थिति पोटेंशियल Energy बराबर मतलब स्थितिज ऊर्जा बराबर हम बोल सकते हैं कि एम वस्तु का द्रव्यमान है और जी जो कि गुरुत्वीय त्वरण है और एच ऊंचाई पर है, तो इसे बोलेंगे स्थितिज ऊर्जा। अर्थात स्थितिज ऊर्जा बराबर हम लिख सकते हैं कि एम जी एच, ठीक है। तो कोई भी वस्तु अगर एच ऊंचाई पर अति स्थित है तो उसे हम स्थितिज ऊर्जा बोलेंगे। तो स्थितिज ऊर्जा बराबर हम क्या लिख सकते हैं, एम जी एच। तो जैसे जैसे स्थितिज ऊर्जा से रिलेशन से संबंधित जैसे क्वेश्चन है कि अगर अगर किसी एक के जी द्रव्यमान को पृथ्वी की सतह से आठ, नाइन पॉइंट आठ मीटर की ऊंचाई तक उठाया जाता है तो किया गया कार्य क्या हो जाएँगे? तो देखिए स्थितिज ऊर्जा बराबर मैंने देखा कि होता है एम जी एच, ठीक है। अगर वस्तु का द्रव्यमान है एक के जी, जी का मान नाइन पॉइंट एट है और ऊंचाई भी कितना हो रहा है, नाइन पॉइंट एट हो रहा है, अर्थात नाइन पॉइंट एट दो बार है तो इसको हम दो पर इस बार ले सकते हैं। इसीलिए ऑप्शन नंबर इसका क्या हो जाएँगे, ऑप्शन नंबर सी हो जाएँगे। नहीं तो आप इस पर गुना भी कर सकते हैं, तो वो गुना में जो ऑप्शन होगा वही बना सकते हैं, ठीक है। तो देखते हैं अगले क्वेश्चन के लिए। अगले क्वेश्चन देखिए क्या है, उसी संबंधित एक क्वेश्चन फिर लाए हैं कि मतलब ये आपके ये सवाल में हमें कमेंट्स बॉक्स में दे सकते हैं, तो तब तक मैं बढ़ते हूँ। देखिए स्थिति ऊर्जा में क्या होता है कि उठा कर रखने में क्या गया कार्य कितना हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। अगर कोई भी वस्तु उठा कर रखा गया है और तो उस स्थिति में सिर्फ उठा के रखा गया है तो हम कह देंगे तो उस, उस स्थिति में क्या गया कार्य क्या हो जाएगा, मेरा शून्य हो जाएगा। अब ये स्थितिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा के कुछ उदाहरण, जैसे पहले स्थितिज ऊर्जा का मैं कुछ उदाहरण देख लेता हूँ। जैसे कि तनी हुई धनुष या स्प्रिंग, जैसे कि मान लेते हैं कोई भी स्प्रिंग जो है वह तनी हुई है तो उसमें स्थितिज ऊर्जा हो जाएगी। या कोई भी धनुष मेरा तनी हुई है तो उस स्थिति में मेरा क्या हो जाएगा, वह भी स्थितिज ऊर्जा हो जाएँगे। दबा हुआ गद्दा, अर्थात दबा हुआ गद्दा जो है वह भी क्या हो जाएगा मेरा, उसमें भी स्थिति ऊर्जा हो जाएँगे। हाथ में पकड़ा हुआ पत्थर, हाथ में पकड़ा हुआ पत्थर, छत से लटका हुआ पंखा या आकार में बदलाव के कारण, जैसे कि उठाया हुआ हथौड़ा, ये सब क्या है, स्थितिज ऊर्जा का ही उदाहरण है। मतलब एच ऊंचाई पर वह स्थित है। जैसे कि शरीर में प्रत्यास्थ स्थिति ऊर्जा होती है और जैसे कि कॉइल स्प्रिंग को दबाया, दबाना या फैलाने की स्थिति तो उस समय स्थिति ऊर्जा का ही उदाहरण है। जैसे बाँध, एच ऊंचाई पर बाँध बनाकर उसमें पानी रखना, वह सब क्या है, स्थितिज ऊर्जा का ही उदाहरण है। जैसे चाबी भरी घड़ी या खिलौने में कौन सी ऊर्जा होती है, तो स्थितिज ऊर्जा होती है। उसी प्रकार तना हुआ गुलेल, उसमें भी क्या होता है, तना हुआ गुलेल में स्थितिज ऊर्जा होता है। अब गतिज ऊर्जा का उदाहरण देखेंगे, जैसे कि जमीन पर दौड़ता हुआ लड़का, ये क्या है, गतिज ऊर्जा है इसमें। और चलती हुई बस या ट्रेन, ये क्या है, गतिज ऊर्जा है। रनवे पर चलता हुआ एरोप्लेन, ये सब क्या है, गति में है, तो इसे गतिज ऊर्जा होंगे। अब देखिए गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा दोनों को मिलाकर हम यंत्रित ऊर्जा बोलते हैं, और यंत्रित ऊर्जा का एक उसका उदाहरण क्या होता है, जैसे छत पर दौड़ता हुआ लड़का, मतलब देखिए एच ऊंचाई पर भी है, स्थितिज ऊर्जा भी है और उसमें भी वो दौड़ भी रहा है, तो दोनों है, गतिज ऊर्जा भी है। तो छत पर दौड़ता हुआ लड़का ये कौन सा हो गया, यांत्रिक ऊर्जा का उदाहरण हुआ है, ठीक है। जैसे चलता हुआ पंखा, एच ऊंचाई पर भी पंखा है और उसमें भी गति है, अर्थात चलता हुआ पंखा कौन है, गति, यांत्रिक ऊर्जा। उड़ता हुआ हेलीकॉप्टर, एच ऊंचाई पर भी है और उड़ भी रहा है, मतलब गति भी है, तो हम कहेंगे उसमें क्या है, यांत्रिक ऊर्जा। लुढ़कती हुई वस्तु, मतलब वस्तु अगर एच ऊंचाई पर भी है और उसमें भी लुढ़क रही है, गति है, तो हम कहेंगे ये यांत्रिक ऊर्जा का उदाहरण है। उड़, उड़ती हुई पतंग, मतलब एच ऊंचाई पर उड़ रही है और उसमें भी गति है, तो उसे हम कहेंगे यांत्रिक ऊर्जा का उदाहरण है, ठीक है। चलती हुई बस या ट्रेन में बैठे व्यक्ति, यह सब क्या है, यांत्रिक ऊर्जा का ही उदाहरण है। अब पढ़ेंगे ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत। तो ये सभी जानते हैं कि ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत में क्या होता है, ऊर्जा का ना तो उत्पन्न किया जा सकता है और न ही उसे नष्ट किया जा सकता है, अर्थात ऊर्जा को केवल एक रूप से दूसरे रूप में बदला जा सकता है, यही ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत कहलाता है। जैसे कि देखिए इसमें क्या कर रहा है, कुछ उदाहरण देख लेते हैं। जैसे कि यंत्र विद्युत सेल, क्या विद्युत सेल ये क्या करता है, विद्युत सेल क्या करता है, मतलब जिसे बैटरी बोलते हैं, यंत्र रासायनिक ऊर्जा को क्या करता है, ये विद्युत ऊर्जा में बदल देता है। जैसे लाउड स्पीकर, ये विद्युत ऊर्जा को क्या करते हैं, ध्वनि ऊर्जा में बदल देता है। माइक्रोफोन, ये क्या करता है, ध्वनि ऊर्जा को क्या करता है, विद्युत ऊर्जा में प्रवाहित कर देता है। टरबाइन बोले या डायनमो बोले, उसे यांत्रिक ऊर्जा को क्या करता है, विद्युत ऊर्जा में कर देता है। ये सब क्या है, ऊर्जा संरक्षण का ही नियम पर आधारित है। जैसे विद्युत जनरेटर, ये सब क्या है, यांत्रिक ऊर्जा को ही विद्युत ऊर्जा होती है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलना। जैसे मोटर या विद्युत मोटर क्या करता है, विद्युत ऊर्जा ऊर्जा से यांत्रिक ऊर्जा में बदलना। विद्युत बल्ब क्या है, विद्युत ऊर्जा को प्रकाश या ऊष्मा ऊर्जा में बदलना। जैसे फोटो इलेक्ट्रिक सेल, ये क्या करता है, प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। जैसे वाद्य यंत्र, यांत्रिक ऊर्जा को क्या करता है, ध्वनि ऊर्जा में बदलना। ये सब क्या है, ऊर्जा का रूपांतरण हो रहा है। जैसे बारिश, बारिश होना क्या होता है, स्थित एच ऊंचाई से स्थितिज ऊर्जा है, स्थितिज ऊर्जा है तो उसे हम बोले स्थितिज ऊर्जा क्या करता है, गति गतिशील ऊर्जा में बदल देता है बारिश होना, ठीक है। अब पढ़ेंगे आवेग, जिसे बोलेंगे इम्पल्स। आवेग ये क्या होता है, संवेग के समान ही होता है। उसमें संवेग में क्या होता है, एम द्रव्यमान की वस्तु भी वेग से चलता है, और यहाँ आवेग में क्या होता है कि जब कोई वस्तु को हम कुछ समय के लिए टाइम लगाते हैं, टाइम लेते हैं, कोई भी वस्तु पर बल लगाने में टाइम लेते हैं, उसी के गुणनफल को आवेग कहते हैं। अर्थात हम कह सकते हैं बल और समय के गुणनफल को हम क्या कहेंगे, आवेग कहेंगे। अर्थात आवेग बराबर हो जाएँगे बल इंटू समय, बल इंटू समय हो जाएँगे। आवेग का एसआई मात्र उस तरह लेता है, बल का एसआई न्यूटन और समय का सेकेंड, तो हम लिख सकते हैं न्यूटन को लिखते हैं हम के जी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर लिखते हैं और समय का भी सेकेंड लेते हैं। अर्थात के जी मीटर पर सेकेंड इसका हो गया, क्या हो गया, मतलब आवेग का एसआई मात्रक। अर्थात इसका जो अगर हम डायमेंशन निकालेंगे, बीमा निकालेंगे तो के जी को हम एम लिखते हैं और मीटर को एल लेते हैं और टाइम को हम टी लिखते हैं। अर्थात इस पर माइनस वन है तो बड़े ब्रैकेट से देते हैं डायमेंशन को M L T minus one हो जाएँगे। ठीक है, कुछ इसका उदाहरण देख लेते हैं। जैसे कि आवेग का उदाहरण है, अगर कोई खिलाड़ी खिलाड़ी कैच लेता है तो वह अपने हाथों को पीछे की ओर खींचता है, जिससे वह समय का मान क्या करना चाहता है, वह अधिक करना चाहता है। अगर समय का मान अधिक करे तो वह जो लगने वाला बल जो होता है उसका मान घट जाता है, जिससे हम क्या क्या होता है, कैच आसानी से हमें क्या हो जाता है, पकड़ने में आ जाता है। अर्थात हम कह सकते हैं जब कोई भी खिलाड़ी कैच को अथी करते समय वह अपने हाथों को पीछे करता है, अचानक पीछे करता है, तो अर्थात हम कह सकते हैं वेग में ही उसको समय और बढ़ा देता है पीछे करते, जिससे कि उसके हाथ में क्या होता है, चोट बहुत कम लगता है। ये क्या है, आवेग का उदाहरण है। ठीक है, अब हम कवर करेंगे शक्ति, जिसको हम बोलेंगे पावर, इसे हम कवर करेंगे। तो सभी जानते हैं कार्य करने की दर को हम शक्ति कहते हैं। उसी प्रकार कार्य करने की ऊर्जा को जिस समय जिसे हम कार्य करने की ऊर्जा को हम क्या कहते थे, ऊर्जा कहते हैं। कार्य करने की अथी दर को हम ऊर्जा भी कहते थे और कार्य करने की दर को हम शक्ति भी कहते हैं। अर्थात हम शक्ति बराबर लिखेंगे कार्य बट्टे समय, अर्थात जितने कम से कम समय में हम क्या करेंगे, कार्य कर देंगे, वह उतना ही मेरा क्या हो जाता है, क्षमता हो जाएगा। ठीक है, जैसे हम लिखेंगे क्षमता अर्थात पावर, तो डब्लू बटे टी लिखेंगे, अर्थात एक सेकेंड में जितना हम कार्य कर सकते हैं वो मेरा क्षमता हुआ। तो अर्थात कार्य करने की दर को हम क्या कहेंगे, क्षमता कहेंगे। अभी कार्य बराबर मैंने पढ़ा, डब्लू बराबर पढ़ा मैंने कि यदि एच ऊंचाई पर हो तो एम जी एच लिखेंगे, अर्थात डब्लू बराबर हम यहाँ पर एम जी एच लिखेंगे तो हो जाएगा पी बराबर हो जाएगा, पी बराबर हम सूत्र लिख सकते हैं एम जी एच जो स्थितिज ऊर्जा है बटे टी। उसी प्रकार हम कार्य को और लिख सकते हैं F S cos theta into T, अर्थात यहाँ शक्ति को हम ऊर्जा के रूप में लिख सकते हैं, अर्थात शक्ति को हम कार्य के रूप में भी बदल सकते हैं। ठीक है, तो कार्य करने की शक्ति को हम कार्य करने की दर को हम क्या कहेंगे, ऊर्जा कहेंगे। अब ये इसका आसाई मात्रक होता है वाट। देखिए वाट कैसे होता है कि अभी शक्ति का मैंने P बराबर पढ़ा W बटे टी, ठीक है, और W क्या है मेरा कार्य है, कार्य से मतलब अभी मैंने पढ़ा जूल होता है, क्या होता है, जूल होता है, और टाइम को सेकेंड होता है, तो जूल पर सेकेंड इसका हम लिख सकते हैं जूल पर सेकेंड, अर्थात जूल पर सेकेंड को हम लिखते हैं वाट, जूल पर सेकेंड को लिखते हैं हम वाट, ठीक है। तो शक्ति देखिए वाट लिखते हैं, और अभी मैंने इसका देखिए यहाँ क्या होता है जूल में K G metre square per second इसका इसका जो डायमेंशन हो जाएगा M L square T minus three हो जाएंगे। क्यों हो जाएंगे थ्री? क्योंकि देखिए जूल को हम लिखेंगे के जी मीटर स्क्वायर, ठीक है, पर सेकेंड स्क्वायर लिखते हैं, फिर एक सेकेंड नीचे है तो मेरा एक और जुड़ जाता तो स्क्वायर क्यूब हो जाता, अर्थात इस पर हम लिखेंगे क्या लिखेंगे, एक वाट लिखेंगे, ठीक है। तो ये शक्ति का अस्थायी मात्रा अगर व्यवहारिक मात्रा पूछे तो अश्व शक्ति होता है, ठीक है। और अश्व देखिए एक एच पी बराबर हम लिखेंगे, एक एच पी बराबर लिखेंगे सात सौ छियालीस वाट, सात सौ छियालीस वाट। अगर शक्ति का पूछे कि औद्योगिक मात्रा क्या होता है तो भी एच ही अथी अश्व शक्ति ही होता है। अगर शक्ति का पूछे कि जनरेटर या मोटर की शक्ति को हम किस में व्यक्त करते हैं, तो कोई भी मशीनी की शक्ति को हम एच पी में व्यक्त करते हैं। और जैसे कि अभी पढ़ें एक एच पी बराबर होता है सात सौ छियालीस वाट, ठीक है। अगर अधिक क्षमता वाले जनरेटर रहे, क्या रहे, अधिक क्षमता वाले जनरेटर रहे तो उसकी हम क्या करेंगे, आ, किलो वाट में उसे व्यक्त करेंगे। अधिक क्षमता वाले जनरेटर या ट्रांसफार्मर रहे तो उसे हम क्या करेंगे, किलो वाट में निकालेंगे, ठीक है। तो यहाँ आपका थ्योरी सेक्शन कंप्लीट होता है कार्य, ऊर्जा और समय का। और कल इससे रिलेटेड मैंने कुछ क्वेश्चन देख लेंगे ताकि ये थ्योरी सेक्शन का आप कंप्लीट से ही एंजॉय ले सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।